मगर ये न्यूज चैनल्स को एक टूल किट मिल गया है। प्रधानमंत्री कार्यालय की तरफ से एक फरमान आ गया है कि आप दोष मढ़िए सिस्टम के ऊपर, बीजेपी पे भी नहीं, मोदी तो भाई खैर बहुत दूर की बात है। आप जानते हैं प्रधानमंत्री कार्यालय के एक दो लोग हैं, उनकी तरफ से न्यूज चैनल्स को यह फरमान आ गया है कि अब आप कोई जलती हुई चिताएं नहीं दिखाएंगे, और जलती हुई चिताएं दिखा दें तो दिखा दें, मगर प्रधानमंत्री की तस्वीर कहीं नहीं दिखाई जाएगी। अब देखिए दोस्तों, वो टूल किट जो इस वक्त सभी न्यूज चैनल पे चल रहा है, इन सब की भाषा देखिए आपकी स्क्रीन पर। सबसे पहले AajTak, सिस्टम के सामने दम तोड़ती सांसें, ऐसे सिस्टम के खिलाफ हमारी दस्तक, AajTak कह रहा है। आगे देखिए, कोरोना काल सिस्टम बेहाल, सांसों का आपातकाल, यहां पर भी सिस्टम को दोष। फिर ये देखिए एबीपी न्यूज, सिस्टम कैसे छीन रहा है लोगों की सांसें, इंडिया चाहता है। अरे इंडिया नहीं चाहता है भाई, तुम्हारी चाटुकारिता चाहती है, तुम्हारी बेबसी चाहती है, तुम जो अंदर से नपुंसक हो गए वो चाहता है। सिस्टम को क्या ब्लेम करना, सिस्टम कौन चला रहा है मुझे बताओ। आगे देखिए इसी चैनल की तरफ से, कोरोना नहीं ये सिस्टम मार रहा है। <laughs> यानी कि इन्हें पता है कि अगर मैं कोरोना पर दोष मढ़ूंगी या दोष मढ़ूंगा तो जाहिर सी बात है सरकार पर सवाल होगा। तो अब ये लोग बीमारी को भी दोष नहीं दे रहे हैं, किसको दोष दे रहे हैं यहां पर? ये लोग यहां पर दोष दे रहे हैं सिस्टम को। और देश की जनता इतनी बड़ी सल्फेट है, इतनी बड़ी मूर्ख है, उसे ये नहीं समझने आने वाला है कि भैया ये सिस्टम चला कौन रहा है, ये सरकार चला रही है। और इस सरकार की एक तरह से पूरी कोशिश है कि किसी तरह से एक व्यक्ति की छवि बचाई जाए। कल एक ड्रामा हुआ, अरविंद केजरीवाल आए और उन्होंने उनकी एक हरकत से पूरी बीजेपी, पूरी मोदी सरकार बौखला गई। वो आए और उनका जो भाषण है वो लाइव प्रसारित हो गया। उन्होंने क्या कहा कि प्रधानमंत्री जी आप हरियाणा को समझाइए, हमारा ऑक्सीजन रोका जा रहा है। आप देखिए उसकी एक छोटी सी झलक और उसके बाद क्या बवाल हुआ मैं आपको बताने वाला हूं।
प्रधानमंत्री जी, जब से ऑक्सीजन का संकट शुरू हुआ है मेरे फोन बजते रहते हैं। कभी कोई अस्पताल कहता है कि तीन घंटे की ऑक्सीजन बची है, कभी कोई अस्पताल कहता है कि दो घंटे की ऑक्सीजन बची है। हम कारण जानने की कोशिश करते हैं तो पता चलता है कि पीछे किसी राज्य ने दिल्ली के लिए ऑक्सीजन लाने वाले ट्रक को रोक रखा है। हमने मदद के लिए केंद्र सरकार में कुछ मंत्रियों को फोन किए, शुरू में उन्होंने खूब सहयोग किया सर, लेकिन अब वो भी बेचारे थक गए हैं।
दिक्कत क्या है, पिछले सात सालों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस तो किया नहीं, तो सवालों की आदत नहीं है। अब केजरीवाल जरूर नाटक कर रहे थे, क्योंकि वो अपनी जनता को ये बताने की कोशिश कर रहे थे कि भैया देखो मैं तो कोशिश कर रहा हूं, मगर केंद्र सरकार कुछ नहीं कर रही है, वो सरकार ये कर रही है, वो सरकार ये कर रही है। अरविंद केजरीवाल की क्या गलती है मैं बाद में बा, बात करूंगा, मगर हुआ ये इस पूरे मामले से कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मौजूदगी में ये हो गया, उनकी छवि पर सवाल, क्योंकि ये सब लाइव हो गया था। उसके बाद आप देखिए प्रधानमंत्री जब ये अरविंद केजरीवाल जब ये बातें कर रहे थे तो प्रधानमंत्री कितने असहज दिखाई दे रहे थे, कितने अनकंफर्टेबल दिखाई दे रहे थे। अब देखिए प्रधानमंत्री ने इसका क्या जवाब दिया, देखिए।
मेरा विश्वास है देश में अगर कोरोना के खिलाफ एक नेशनल प्लान होगा तो हम सभी राज्य सरकारें और केंद्र सरकार मिलके इस दिशा में काम करेंगे। सर, कोरोना की वजह से दिवंगत आत्माओं को शांति मिले। हाँ जी सर,
ये हमारी जो परंपरा है, हमारे जो प्रोटोकॉल है, उसके बहुत खिलाफ हो रहा है कि कोई मुख्यमंत्री ऐसी इन हाउस मीटिंग को लाइव टेलीकास्ट करे। ये उचित नहीं है। ये हमने हमेशा संयम पालन करना चाहिए।
ठीक है सर, इसका ध्यान रखेंगे आगे सर। सर, मैं आ, सभी आत्माओं को शांति मिले, जिन जिन लोगों का इस दौरान आ, कोरोना की वजह से जिनका देहांत हो गया और उनके परिवारों को दुख सहने की शक्ति दे। अगर सर मेरी तरफ से कोई गुस्ताखी हुई है, मैंने कुछ कठोर बोल दिया, मेरे आचरण में कोई गलती है तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। लेकिन अभी तक जितने आज पॉल साहब की जो प्रेजेंटेशन थी वो भी बहुत अच्छी थी और उसके हिसाब से जो भी हमें निर्देश दिए गए हैं उन निर्देशों का हम पालन करेंगे।
इस पर अरविंद केजरीवाल ने माफी भी मांगी। देखिए मैं कह रहा हूं ना कि अरविंद केजरीवाल ने अपनी जान बचाने के लिए, अपने वोटर में अपनी जगह बनाने के लिए सब ड्रामा किया, उससे कोई इनकार नहीं कर रहा है। क्योंकि केजरीवाल जी, हम सब जानते हैं कि जब से आपकी नई सरकार आई है और उससे भी पहले जो आपकी पांच साल सरकार चली थी, आप विज्ञापनों में कितना पैसा खर्चते हैं। आप उन चैनल्स को भी पैसा देते हैं जो समाज के अंदर सिवाय जहर फैलाने के कोई काम नहीं करते, ठीक है। और आज फिर आपने ये सब ड्रामा किया, मगर आज मुद्दा अरविंद केजरीवाल है ही नहीं। मैं आपको दिखलाना चाहता हूं कि इस मुद्दे को लेकर किस कदर बौखला गई बीजेपी। तमाम जो मुख्यमंत्री मैदान में उतर गए अरविंद केजरीवाल पर हमला करने के लिए। सबसे पहले शिवराज सिंह चौहान, केजरीवाल जी ये संकट का समय है, ये समय राजनीति का नहीं बल्कि राष्ट्रीय एकता का परिचय देने का है। देखिए उसके बाद आपके स्क्रीन पर मनोहर लाल खट्टर, गोपनीय बैठक को प्रसारित कर दिल्ली की केजरीवाल सरकार ने कोरोना के संकट काल में घटिया राजनीति का परिचय दिया है। अपनी नाकामियाँ छिपाने के बजाय उन्हें जनता के कल्याण के लिए काम करना चाहिए। सारे मुख्यमंत्री उतर गए मैदान में फील्डिंग करने के लिए। विजय रूपाणी, आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के साथ आज की बैठक में मीडिया को सीधा लाइव फ़ीड देने का दिल्ली के मुख्यमंत्री श्री अरविंद केजरीवाल का कृत्य प्रोटोकॉल के खिलाफ शर्मनाक और निंदनीय है। और यही बात जो है योगी आदित्यनाथ भी कह रहे थे। मैं इनसे कुछ सवाल पूछना चाहता हूँ यहाँ पर। विजय रूपाणी जी, अपने राज्य की तरफ़ देखा है? आप तो मौत के आंकड़े छुपा रहे हैं। आपके जो तमाम स्थानीय अखबार हैं वो आपकी पोल खोल रहे हैं। क्यों? और मनोहर लाल खट्टर जी, कृपया बताने का कष्ट करें देश की जनता को कि किस तरह से अनिल विज साहब आपके जो गृह मंत्री हैं वो लगातार धमकी दे रहे हैं दिल्ली सरकार को कि हम जो है ऑक्सीजन नहीं देंगे, ये नहीं करेंगे, वो नहीं करेंगे। और नतीजा आपके सामने है, दो बड़ी खबरें दोस्तों। दिल्ली के जयपुर गोल्डन अस्पताल में बड़ी तादाद में लोगों की मौत, बत्रा अस्पताल में त्रासदी। ये दो खबरें जो इस वक्त आपके स्क्रीन पर हैं, क्योंकि दिल्ली बिलख रहा है, ये देश की राजधानी है, ये देश की नब्ज है। यहाँ प्रधानमंत्री मोदी से लेकर अरविंद केजरीवाल सब रहते हैं और दिल्ली इतनी बेबस है। और कुछ दिनों पहले आपने लोकसभा और राज्यसभा में एक फरमान जारी कर दिया, और यह फरमान क्या कहता है कि अरविंद केजरीवाल को हर फैसले के लिए गिड़गिड़ाना होगा उपराज्यपाल के सामने, जिसकी कोई राजनीतिक जवाबदेही नहीं है। यह चुनकर नहीं आया है, चुन के आए हैं वो सत्तर विधायक, मगर अब उनके हाथ में कुछ नहीं है, अरविंद केजरीवाल के हाथ में कुछ नहीं है। यह तो आप ही ने फैसला, ये कानून जो है ये आप ही ने तो पारित करवाया था। बताइए, कोई बात कर रहा है प्रोटोकॉल तोड़ने की? प्रोटोकॉल? हमारे प्रधानमंत्री ने अमेरिका जाकर एक मंच पर ट्रंप के साथ खड़े होकर कहा था, अब की बार ट्रंप सरकार। अरे प्रोटोकॉल की क्या बात करते हो, फिर हमारी भद पिट गई क्योंकि ट्रंप हुआ तो हार गया। क्यों? और अब कौन है राष्ट्रपति? जो बाइडेन। और वो जो बाइडेन क्या कर रहा है? उस जो बाइडेन ने इस खबर के मुताबिक दोस्तों, जो वैक्सीन बनाने में जो काम आने वाला जो कच्चा माल होता है, रॉ मटेरियल होता है, उसे भेजने से मना कर दिया है। ये लोग वैक्सीन्स होल्ड कर रहे हैं। आज की तारीख में अमेरिका के पास इतने टीके हैं, इतने वैक्सीन हैं कि हर अमेरिकी को दो बार वैक्सीन दी जा सकती है। दो बार वैक्सीन तो वैसे ही मिलती हैं, यानी कि चार बार दी जा सकती हैं।
अगर इनके साथ आपके ताल्लुकात अच्छे होते तो आप उनसे गुजारिश कर सकते थे। और आपने क्या किया था? आपने पूरी दुनिया को वैक्सीन भेज दी थी, उसकी कोई जवाबदेही नहीं है। <laughs> और सिस्टम को रोना रोते हैं। आप मुझे बताइए ना, सिस्टम का रोना कहां है यहां पर? और आज की तारीख में एक नया शिगुफा छोड़ा जा रहा है दोस्तों। व्हाट्सएप ग्रुप्स के जरिए भारतीय जनता पार्टी का प्रचार तंत्र लोगों तक यह संदेश फैला रहा है कि इस बात पर जोर मत दो कि कितने लोग मारे जा रहे हैं, इस बात पर जोर दो कि कितने लोग बचाए जा रहे हैं। जाके आप उन परिवारों से पूछो दोस्तों। मैं आपको बतलाना चाहूंगा, पिछले एक हफ्ते से मैं और मेरी पत्नी अपने दम पर लगातार कोशिश कर रहे हैं कि हम जितने लोगों की मदद कर सकें। और इसके लिए मैंने, मैं आपको बताना चाहता हूं, मैं कुछ लोगों से अपील भी कर रहा हूं। कांग्रेस नेता श्रीनिवासन, कांग्रेस नेता मुकेश शर्मा, आम आदमी पार्टी विधायक दिलीप पांडे, कुमार विश्वास, इन तमाम लोगों से मैं मदद कर रहा हूं, उनसे मदद भी मिल रही है। और एक और, ये हैं कांग्रेस नेता अतुल लोंधे, जो कि मुंबई के अंदर हैं, इनसे मैं मदद कर रहा हूं और ये जितना कर सकते हैं ये लोग कर रहे हैं। मगर मैं ये जानना चाहता हूं ना कि ये जो लोग हमसे पॉजिटिविटी फैलाने की बात करते हैं, ये खुद क्या कर रहे हैं? इनका पालतू मीडिया क्या कर रहा है दोस्तों? आपकी स्क्रीन पर देखिए, ये न्यूज 18 मुकेश अंबानी का न्यूज चैनल, ये लोग ये चला रहे हैं कि इस वक्त जो एंटी इंडिया लॉबी है, भारत विरोधी लॉबी है, वो सरकार को बदनाम कर रही है कोरोना के नाम पर। मेरे जैसे लोग आज की तारीख में अगर आम जनता का सवाल उठा रहे हैं, उसकी बेबसी की कहानी आप तक ला रहे हैं, तो हम एंटी इंडिया हो गए। ये लोग कितने पालतू हो सकते हैं यार, तुम्हारी बिल्कुल भी रीढ़ नहीं है। ये तुम पत्रकारिता करते हो, क्या करते हो मुझे बताओ।